Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज मैं आपके सामने लेकर आ रही हूँ एक Homemade kajal, वो भी तुलसी के पत्तों से बनाए हुए काजल। तुलसी के पत्ते शरीर के तनाव को कम करने का काम करते हैं और शरीर की कई बीमारियों से बचाने का काम भी करता है। तुलसी की पत्तियों के रस से बनाए हुए काजल आंखों की रोशनी बढ़ाने में मदद करते हैं, साथ साथ आंखों को एक सूथिंग फील भी देता है। मैं काजल बनाने के लिए तुलसी के पत्ते के साथ भृंगराज की पत्तियां भी लिया है। भृंगराज भी आईसाइट बढ़ाने में मदद करता है, आंखों को रिफ्रेश करने का काम भी करती है। ये दोनों इंग्रेडिएंट यूज़ करके आज मैं आ, काजल बनाने वाली हूँ। वैसे बहुत सारे जड़ी बूटियों मिक्स करके काजल बनाते हैं, जैसे पान की पत्ते, भृंगराज, तुलसी, एलोवेरा, सहदेवी, ये सब बहुत सारे जड़ी बूटियों की यूज़ करके काजल बनाते हैं। उसका जो मिक्स बना के काजल बनाते हैं, ये सब आँखों के लिए बहुत लाभदायक भी है। पर ये सब हर्बल्स सबके पास अवेलेबल नहीं रहता है। इसमें तुलसी का पौधा हर घर में आसानी से मिल जाएगा, इसलिए और कोई जड़ी बूटियों ना मिले तो मिले तो भी तुलसी के पत्तों से एकदम organic kajal हम बना सकते हैं। मैं इधर मुट्ठी भर तुलसी के पत्ते के साथ ज़रा सा भृंगराज की पत्ते भी ऐड करके काजल बनाने वाली हूँ। तो चलिए हम प्रोसीजर शुरू करते हैं। सबसे पहले पत्तियों को साफ़ पानी में धोना चाहिए। काजल बनाते वक्त साफ़ सफाई का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आँखों में इन्फेक्शन आने के चांसेस है। पत्तियों को कम से कम दो बार धो लीजिए। धोने के बाद इसी तरह पत्तियों को एक टॉवल में बिछाकर 10 से 15 मिनट तक रख दीजिए। उसके बाद एक मिक्सर के बाउल में डालकर उसको अच्छे से पीस लीजिए। और पीसते वक्त ये ध्यान रखना है, ज़रा सा पानी ज़रूरत हो तो ज़रा सा पानी उसमें डाल दीजिए, ज़्यादा पानी नहीं डालना चाहिए। उसके बाद पीस के जो भी कंटेंट मिलता है उसको इसी तरह निचोड़ कर उसमें से पूरा रस को सीव करके निकाल दीजिए, उसको कलेक्ट कर दीजिए। अपने काजल बनाने का मेन कंटेंट तैयार हो चुका है। इसके बाद अपनी काजल बनाने के लिए हमको एक कॉटन कपड़े की ज़रूरत रहता है। साफ़ हुए किए हुए एक कॉटन कपड़ा ले लीजिए। उसको जो भी रस हमने बना कर रख दिया है उसी में आप सोक करके 10 से 15 मिनट तक रख दीजिए।
और फिर काजल बनाने के लिए हमको एक दिया की ज़रूरत है। हमारा ट्रेडिशनल दिया है, ये नहीं होगा तो अपना नॉर्मल दिया या मिट्टी के दिए भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो काजल का जो मेन कंटेंट कलर करने के लिए एक थाली चाहिए। मैंने इधर इसी थाली को यूज़ किया है। आपको आपके पास ऐसा नहीं होगा तो आप स्टील की थाली भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो कपड़े पूरी तरह ये लिक्विड सोक कर चुका है, इसको अभी हमको छाँव में रख के अच्छे से सुखाना चाहिए। आप ध्यान रख लीजिए, इसको बिल्कुल धूप में नहीं डालना है, छाँव में रख के उसको अच्छे से सुखाना है।
अच्छे से ड्राई किए हुए कपड़े को दो पीसेस कर दीजिए। इसे दिया बत्ती जैसे बना दीजिए। मैंने इधर दो बत्ती बनाया है, इन दोनों को जोड़कर मैं इसी तरह बत्ती बनाया है।
अच्छे से सो करने लायक घी आप इसमें डाल दीजिए। घर पे बनाए हुए घी का इस्तेमाल करना ज़्यादा उचित है। घी के बदले आप तिल का तेल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दिए जला दीजिए। दिया जलाने के बाद जो भी कालिक बनता है उसको कलर करने के लिए आप इसी तरह एक प्लेट इसके ऊपर टिका दीजिए। प्लेट को बराबर टिकाने के लिए आप उसका व्यवस्था भी करना ज़रूरी है। ऐसा करके आप जब तक आपका जो बत्ती पूरी तरह बुझ नहीं जाते तब तक आप कालिक को कलर कर सकते हैं। थोड़ी देर में आपको देखने को मिलेगा जो बत्ती जलने के बाद जो कालिक रहेगा वो इस पे कैसे जमा होता है करके। और ये जमा होने के बाद उसके बाद हम इसको कलर करके उसमें से हम काजल बनाने वाले हैं। देखो अभी आपको इधर देखने को मिल रही है बहुत ज़्यादा कालिक इस प्लेट में जमा हो चुका है। ये बत्ती पूरी तरह जल के बुझने के बाद हम ये प्लेट को निकाल के रखेंगे। देखो बहुत ज़्यादा कालिक इसमें जमा हो चुका है। ठंडा होने के बाद जमे हुए कालिक को इसी तरह जमा दीजिए। इस कालिक को यूज़ करके हम आज काजल बनाने वाले हैं। इसमें इस जो कालिक में मैं अभी कैस्टर ऑयल मिक्स करके काजल बनाने वाली हूँ। कैस्टर ऑयल के जगह पे आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जो कैस्टर ऑयल या घी जब डालते वक्त इतना ध्यान रख लीजिए, जो काजल का कंसिस्टेंसी सही सलामत आना चाहिए, उसी क्वांटिटी, उतनी क्वांटिटी जो कैस्टर ऑयल या घी इसमें डालना चाहिए। देखो अपना काजल तैयार हो चुका है। इसको आप आ, मैं अभी हाथ में लगा के दिखा देती हूँ। बहुत शाइनिंग वाला काजल इधर तैयार हो चुका है। इसको आप घर पे बना दीजिए, बहुत आसान तरीका है। घर के बना घर पे बना के इसको आप इस्तेमाल भी कर दीजिए।
बाकी बचे हुए खाली को मैंने एक कंटेनर में ट्रांसफ़र कर लिया है। उसमें भी मैंने कैस्टर ऑयल डाल डालकर काजल बना के स्टोर करके रखा है। इसे आप घर पर ज़रूर बना दीजिए। कैस्टर ऑयल अपना आईब्रोज़ और आईलैशेस के लिए बहुत अच्छा होता है। और इसको बना के यूज़ करने के बाद फीडबैक बता दीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आप इसको लाइक कर दीजिए और ज़्यादा लोगों तक शेयर भी कर दीजिए। और मेरी कंटेंट सब आपको पसंद आ रही होगी तो आप मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो फिर से मिलने तक बाय बाय।